यहां पर हमारे पास न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का ये जो टॉपिक है, जिसका इंडेक्स मैंने आप लोगों को बताया हुआ था, इंडेक्स में हम पहला पार्ट कवर कर चुके थे, foundation part, foundation part cover कर चुके थे, यस और नो, ठीक है। इसके आगे की चीजें आज यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं, that is a concept, उसके बाद न्यूक्लियर रिएक्टर, इसके बाद इसके यूसेज और बाकी सब चीजें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें। न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी क्या है, न्यूक्लियर एनर्जी कैसे बनती है, ये सब चीजें हमको पहले समझनी है। तो देखिए, सबसे पहले आप लोगों को मैं बता देता हूं, इस यूनिवर्स का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स क्या है? Strong nuclear force. इस ब्रह्मांड का सबसे शक्तिशाली बल क्या है? प्रबल नाभिकीय बल। इसको हम कहते हैं, देखो, there are four fundamental forces in this universe. केवल चार ही ऐसे मौलिक बल हैं। मौलिक बल कहने का मतलब फंडामेंटल फोर्स की मतलब जो हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल फोर्स हैं, और बाकी जो फोर्स हैं वो क्या है, कहीं ना किसी, किसी न किसी से डिराइव हुए हैं, उत्पन्न हुए हैं या कनेक्टेड है। लेकिन ये जो चार फोर्स है इस यूनिवर्स में हर जगह मिल सकती है, जो फंडामेंटल फोर्स है। मैं यूनिवर्स कह रहा हूं, केवल अर्थ नहीं कह रहा हूं। वो चार चीजें क्या है लिखिए, ये आपको वैसे मैं केमिस्ट्री के टॉपिक में बताया भी होता वहां पे जनरल साइंस में, फिर भी यहां लिख लीजिएगा। इसमें लिखना चार फंडामेंटल फोर्स, हिंदी में कहेंगे तो चार मौलिक बल, मौलिक बल। और इसको मैं आप लोगों को यहां सीक्वेंस भी बता देता हूं ताकि कल के डेट में एग्जाम में आए तो आपको दिक्कत ना हो। सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है that is strong nuclear force, प्रबल नाभिकीय बल, प्रबल नाभिकीय बल, ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है, रैंक वन है इसका। दूसरा वो होता है, अच्छा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट तो सबसे वीकेस्ट बता दीजिए, गेस कर सकते हैं सबसे वीकेस्ट फोर्स क्या है, सबसे दुर्बल बल क्या है, वो है आपका ग्रेविटेशनल फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल, ये सबसे वीकेस्ट फोर्स है।
गुरुत्वाकर्षण बल, ठीक, ये फोर्थ रैंकिंग हो गया। तो सेकेंड नंबर में क्या आता है? वो आता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, ठीक है, यानी कि विद्युत चुंबकीय बल, ये आपका सेकेंड नंबर में आता है। थर्ड नंबर में क्या आता है? थर्ड नंबर में आता है weak nuclear force, weak nuclear force या हिंदी में कहें तो दुर्बल नाभिकीय बल, दुर्बल नाभिकीय बल, ये क्या है आपका तीसरा नंबर में आता है। ये सीक्वेंस याद रखना, एग्जाम में पहले पूछा जा चुका है, ठीक है, पीएससी नहीं पूछा है, व्यापम ने पूछा हुआ है। सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट क्या है देखो, अब ये कहां पे होता है? प्रोटॉन और प्रोटॉन के बीच में होता है। ये प्रोटॉन क्या है थोड़ा समझ लेते हैं यहां पर। देखिए हमारा जो क्या होता है, जो भी कोई भी एलिमेंट होता है, कोई भी तत्व होता है, उसके, उसके जब एटम यानी परमाणु को देखते हैं, उसके एटम यानी परमाणु को देखते हैं तो सेंटर में क्या होता है? न्यूक्लियस होता है, नाभिक होता है। यस और नो? ये क्या हो गया आपका नाभिक यानी कि न्यूक्लियस हो गया, न्यूक्लियस। ओके, इसमें क्या होते हैं भाई? यहां पे प्रोटॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं। इसके चारों तरफ क्या है? इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है, ये तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। इलेक्ट्रॉन उसके चारों तरफ चक्कर लगाता है और बीच में क्या होता है आपका? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। प्रोटॉन में पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन में कोई चार्ज नहीं होता। इलेक्ट्रॉन में नेगेटिव चार्ज होता है, आप सभी जानते हैं। अब करना क्या होता है, ये प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में क्या है, बहुत सारे क्या है ऐसे फोर्स होते हैं, उसी को हमको तोड़ना होता है, वहीं से एनर्जी बनानी होती है। मैं सरल भाषा में कहूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इस न्यूक्लियस को दो भागों में तोड़ना पड़ेगा। जब दो भागों में तोड़ देंगे तो ये दो छोटे-छोटे न्यूक्लियाई में टूट जाएगा। ये जो मेन जो न्यूक्लियस यानी नाभिक होता है ना, तो उसको जब हम तोड़ेंगे तो उसके बाद दो छोटे-छोटे न्यूक्लियस में टूट जाएगा। और क्या होगा इसमें, क्या होगा, तीन न्यूट्रॉन प्रोड्यूस होगा, तीन न्यूट्रॉन उत्पन्न होता।